नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube Channel Finyoedge पे। sbfc finance, इस कंपनी के share में अभी एक गिरावट बन रहा है, तो ये share कितना गिरेगा, क्योंकि स्टॉक में एक जबरदस्त तेजी बनाया था, share का प्राइस लगभग 97 रुपए के आसपास पहुंच गया था और उसके बाद अभी share यहाँ पे गिरावट बना, तो कितना ये share गिर सकता है, मतलब गिरावट इस स्टॉक में बन सकता है। तो और कैसा ही ये कंपनी sbfc कि जहां पे अगर इन्वेस्ट किया जाता है तो आगे चल के यहाँ पे एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। टेक्निकली कैसा share है और क्या चल रहा है sbfc में, तो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन दोस्तों हम लोग कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से sbfc का share का जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ प्रोवाइड किया जाए इस वीडियो के माध्यम से। रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए आप, अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो, और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए Share Market से जुड़े कंटेंट पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। दोस्तों sbfc finance का share 97 रुपीस के आसपास पहुंच गया था और अभी share 87 के आसपास चल रहा है, मतलब लगभग बोल सकते हैं कि 10 रुपए के आसपास, नौ, दस रुपया, ग्यारह रुपए के आसपास जो ये share में अभी गिरावट बना दिया, जो इसका हाई प्राइस था उसमें से। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स रहेगा जिन लोगों ने स्टॉक को ज्यादा प्राइस में खरीद के रखा है। अभी यहाँ पे देखते हैं दोस्तों sbfc का, जो कि, अ, बोल सकते हैं कि अभी जो यहाँ पे गिरावट बन रहा है, तो यहाँ पे, अ, एक दिन का देख सकते हैं जो इसने लो प्राइस बनाया है sbfc के share ने, वो है 87.10 पैसे का, और जो हाई प्राइस बनाया है वो है 89.15 पैसे का। 52 वीक का जो लो प्राइस है 80.20 पैसे का और 52 वीक का जो हाई प्राइस है 97.80 पैसे का। अभी मार्केट कैप जो है sbfc finance का वो है नाइन थाउजेंड, माफ कीजिए, आ, हाँ, 9347 करोड़ का। तो अभी यहाँ पे थोड़ा इसका डिटेल में हम लोग समझते हैं। जो क्यू थ्री ट्वेंटी फोर का रिजल्ट आया है उसमें देख सकते हैं जो रेवेन्यू है क्वार्टरली रेवेन्यू यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि 247 करोड़ से बढ़ के 264 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। वही क्वार्टरली जो प्रॉफिट है sbfc finance का 52.61 करोड़ से बढ़ के जो है 63.36 करोड़, या माफ कीजिए 63.86 करोड़ के आसपास बनता हुआ देखने को मिल रहा है। वही दोस्तों ईयरली जो इसका रेवेन्यू है, ईयरली रेवेन्यू देख सकते हैं बहुत ही जबरदस्त बढ़ गया है, 531 करोड़ से बढ़ के 740 करोड़ हुआ है। प्रॉफिट की बात करते हैं कंपनी के ईयरली, ईयरली प्रॉफिट जो 64.52 करोड़ से बढ़ के 150 करोड़ हुआ है। तो कंपनी बोल सकते हैं कि अभी sbfc finance जो है अभी एक मतलब अच्छा, अ, इसका जो है, अ, बिजनेस का ग्रोथ देखने को मिल रहा है sbfc finance का।
एक दिन में sbfc finance के share में 1.3% के आसपास गिरावट बनता हुआ देखने को मिल रहा है। वही एक हफ्ते के अंदर 2.1% का गिरावट बनाया और एक महीने में 0.7% के आसपास गिरावट बनता हुआ देखने को मिल रहा है। sbfc finance का दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो एक महीने का इसने हाई प्राइस बनाया है वो है 92.25 पैसे का और जो लो प्राइस बनाया एक महीने का वो है 83.90 पैसे का। वही दोस्तों एक हफ्ते का जो इसका हाई प्राइस है 92.25 पैसे का और जो लो प्राइस है 87.10 पैसे का। तो share अभी यहाँ पे sbfc finance जो है एक अच्छा खासा बोल सकते हैं कि तेजी बना है और स्टॉक में अभी एक गिरावट बन रहा है। टेक्निकली share कैसा है दोस्तों? टेक्निकली share जो है कुछ खास नहीं देखने को मिल रहा है। टेक्निकली एक बयालीस लेवल पे share अभी चल रहा है। आरएसआई इंडिकेटर कह रहे हैं कि जो share है ना कि ओवरबॉट लेवल पे है ना कि ओवरसोल्ड लेवल पे है। वही दोस्तों मैकडी इंडिकेटर कह रहे हैं कि जो share है एक बेयरिश लेवल बनाता हुआ देखने को मिल रहा है। तो sbfc finance के share में अभी जो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, अगर आप ऐसा देखते हैं टेक्निकली तो share यहाँ से गिरावट बना सकते हैं थोड़ा बहुत। एक दिन का बीएसई से मिला के जो एवरेज देखने को मिल रहा है वो है 1.1 मिलियन का। डिलीवरी परसेंटेज 57.1% का है और डिलीवरी वॉल्यूम 609.6 के का है। एक हफ्ते का बीएसएनएस से मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 2.1 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 53.9% का है और डिलीवरी वॉल्यूम जो है 1.1 मिलियन का है। एक महीने का बीएसएनएस से मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 2.1 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 47.1% का है और डिलीवरी वॉल्यूम 984.2 के का है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डिलीवरी परसेंटेज जो है बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, वही डिलीवरी वॉल्यूम जो है यहाँ पे घटता हुआ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Share होल्डिंग की बात करते हैं दोस्तों तो प्रोमोटर्स के पास 63.73% का स्टेक है, एफआईएस के पास 2.23% का स्टेक है, म्यूचुअल फंड के पास 10.15% का स्टेक है, अदर इंस्टीट्यूशन के पास 1.79% का स्टेक है, पब्लिक के पास 21.88% का स्टेक है। अभी थोड़ा और डिटेल में समझते हैं sbfc finance के share को लेके, जहां पे दोस्तों जो रिटेल होल्डिंग है 20.34% था, वो बढ़ा के जो है 21.88% कर दिया गया है। मतलब रिटेल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे खरीदारी बहुत ही जबरदस्त करके रखा है। sbfc finance के share में रिटेल इन्वेस्टर्स ने बहुत ही अच्छा खासा खरीदारी किया है। वही दोस्तों बात करते हैं म्यूचुअल फंड जो है, म्यूचुअल फंड के पास देख सकते हैं 10.78% का स्टेक था। म्यूचुअल फंड ने स्टेक यहाँ पे घटाया है जो कि 10.15% का स्टेक कर दिया गया है। म्यूचुअल फंड की ओर से स्टेक जो है यहाँ पे घटा दिया गया है, 10.78% से घटा के 10.15% कर दिया है। वही share का प्राइस अगर देखते हैं तो एक महीने के अंदर sbfc finance के share में लगभग 4.3% के आसपास जो यहाँ पे गिरावट बना है share का। एंड प्रोमोटर होल्डिंग की बात करते हैं तो प्रोमोटर्स के पास 64.02% का स्टेक था। प्रोमोटर्स ने जो स्टेक यहाँ पे घटाया है जो कि 63.73% का स्टेक कर दिया है। बात करते हैं दोस्तों एफआईएस का जो है, एफआईएस के पास 2.74% का स्टेक था।
एफ ने जो यहाँ पे स्टेक घटाया है 2.23% का स्टेक कर दिया है। तो अभी यहाँ पे sbfc finance का मतलब आप देखेंगे तो ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स हैं जिन लोगों को लगता है कि sbfc finance फिर से यहाँ से एक मतलब तेजी बना सकता है। देखिए share यहाँ से बाउंस बैक दे सकता है। अभी यहाँ पे जो Share Market के एनालिस्ट है उसमें से देख, देख सकते हैं जहाँ पे 67% का मानना है कि sbfc finance के share में हम लोग बाई करके चल सकते हैं, होल्ड करने के लिए 0%, सेल करने के लिए 33%। तो ज्यादातर जो एनालिस्ट Share Market दोस्तों, तो यहाँ पे चलिए थोड़ा और डिटेल में समझते हैं हम लोग sbfc finance को लेके, जहां पे देख सकते हैं स्टॉक इज ट्रेडिंग जो है at stock, stock is trading at 3.58 times its book value. तो sbfc finance का जो बुक वैल्यू है उससे 3.58 टाइम्स में स्टॉक ट्रेड कर रहा है, चल रहा है। तो मतलब share यहाँ से गिरावट बना सकता है दोस्तों। एंड यहाँ पे देख सकते हैं दो the company is reporting reported profits it not paying out dividends. तो इन्वेस्टर्स को कुछ डिविडेंड sbfc finance की ओर से देखने को नहीं मिलता है, मतलब sbfc finance इन्वेस्टर्स को एक तरीके से बोल सकते हैं डिविडेंड डिविडेंड नहीं देता है। Company has company has low interest coverage ratio, company has a low return on equity of 7.77% over last 3 years. अभी sbfc finance का जो बोल सकते हैं कि आ, मतलब इसका जो आ, डिटेल में देखेंगे जहां पे सेल्स जो है sbfc finance का, देखिए सेल्स बोल सकते हैं कि जो अभी 246 करोड़ से जो है बढ़ के 264 करोड़ हुआ है, जो इसका Q2 24 का रिजल्ट आया है उसमें। एक्सपेंसेस 83 करोड़ से बढ़ के 90 करोड़ हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं 163 करोड़ से बढ़ के जो है 174 करोड़ हुआ है। एंड जो इसका बोल सकते हैं कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 71 करोड़ से बढ़ के जो है 86 करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट 53 करोड़ से बढ़ के 64 करोड़ हुआ है। तो कंपनी अभी अच्छा खासा यहाँ पे बिजनेस कर रहा है, इसका ग्रोथ भी जो है sbfc finance का अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। फिलहाल हमें लगता है कि दोस्तों share अगर किसी ने नहीं खरीदा है तो कोई जल्दबाजी स्टॉक में फिलहाल नहीं करना चाहिए। sbfc finance के share में फिलहाल कोई जल्दबाजी नहीं करना चाहिए। Share में गिरावट बनता है तो वहां से खरीदारी करेंगे तो एक अच्छा खासा शायद से रिटर्न देखने को मिल सकता है। आपको कैसा लगता है sbfc finance का share, जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। उम्मीद है दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड share जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए Share Market से जुड़े कंटेंट पाने के लिए।